Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. और जो भी छात्र DDU यूनिवर्सिटी से, गोरखपुर यूनिवर्सिटी से हैं, DDU गोरखपुर यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ, उसमें जो आपका bsc 1st semester के जितने भी स्टूडेंट हैं बेटा, तो फिजिक्स का पेपर देख लो ध्यान से, 2022 में तो पेपर होने वाला है अभी हाल ही में, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूँ। इसके अलावा कुछ और मत पढ़ना। आपको पता है 6 क्वेश्चन पूछेगा, 6 में से 3 क्वेश्चन करने होंगे, बाकी जो 45 क्वेश्चन पूछ रहा है, 40 से 45 क्वेश्चन एमसीक्यू पूछ रहा है, एमसीक्यू जो एमसीक्यू क्वेश्चन पूछ रहा है उसके लिए मैं वीडियो बना दूंगा आपके ऊपर, ठीक है, वीडियो बना दूंगा, वीडियो, वीडियो बना दूंगा, वहां से जाके आप डाउनलोड कर पाएंगे। और ऐसा है, मैं आपको एक बात बता दूं, जो मैं एमसी, एमसीक्यू बता रहा हूं, ये क्वेश्चन जो 40 से पैंतालीस पैंतालीस क्वेश्चन लगा पूछ रहेगा, ठीक है, ये आपको 45 क्वेश्चन पूछेगा, जो 1.5 नंबर का होगा एक क्वेश्चन, ठीक है, 1.5 नंबर का एक क्वेश्चन हो रहा है। और याद रखो नोटिफिकेशन के हिसाब से, यहाँ देखो 3 क्वेश्चन रिटन एग्जाम में पूछेगा, लिखित परीक्षा होगी आपकी, जिसमें 3 क्वेश्चन में, 6 क्वेश्चन पूछेगा, जिसमें 3 क्वेश्चन करने होंगे, ठीक है, ये आप सभी को पता होगा। तो आपको देखो इसमें से हम आपको 6 क्वेश्चन आपको मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है पूरे सिलेबस में, ये वो करा देता हूं। और बाकी आप हमारे जो आप मैं इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं, इसकी मैंने PDF बना के, मतलब कि PDF बना के मैंने, अ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है नोट्स का, जिसमें आप टेलीग्राम पर आप ज्वाइन होंगे, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। टेलीग्राम पर जैसे ही ज्वाइन होंगे तो टेलीग्राम में आपको पूरा मिलेगा बेटा। टेलीग्राम में जैसे ही ज्वाइन होंगे तो टेलीग्राम में सारे लिंक दे रखे हैं हमने, zoology, botany, chemistry, physics, math सबके डाल रखे हैं। आप वहां से हमारी PDF को डाउनलोड कर लेना। और जब आप PDF को डाउनलोड करोगे तो उसमें हमें एमसीक्यू क्वेश्चन भी हमने दे रखे हैं उस PDF में। एमसीक्यू क्वेश्चन मतलब स्टार्टिंग में क्या है बेटा कि आपका पूरा सिस्टम लिखा हुआ है, मतलब कि रिटन एग्जाम के हिसाब से, उसके बाद में हमने ये जितने क्वेश्चन है उन सारे क्वेश्चनों के आंसर मिल जाएंगे और लास्ट में हमें एमसीक्यू क्वेश्चन मिल जाएंगे और उनकी हम वीडियो भी प्रोवाइड करा देंगे, उन क्वेश्चनों की आपको वीडियो प्रोवाइड करा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और जो छात्र डाउनलोड करना चाहते हैं हमारी PDF को डाउनलोड कर, कर पाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम पे जाइए और टेलीग्राम पे जाकर पूरा डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो यहां क्या करने वाला है, देखो ध्यान से, क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा आपके एग्जाम के लिए जितने भी हैं, मैं आपको बता रहा हूं इन क्वेश्चन को रट के जाना है, मोस्ट इंपोर्टेंट, ज्यादा क्वेश्चन नहीं दूंगा लेकिन क्वेश्चन जो दे रहा हूं मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। आपके एग्जाम में यहां से 100% क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। देखो मैं आपको बता रहा हूं, आप इन क्वेश्चनों को रट के चले जाना। देखो यहां से एक क्वेश्चन तो 100% बनेगा, यहां से इन दो को याद कर लेना, ये दो को, ठीक है, इन दो में से एक क्वेश्चन बनेगा, देख लेना कि सदिश राशियों के अदिश गुणनफल के बारे में समझाइए और सदिश राशियों के सदिश गुणनफल के बारे में समझाइए, ये हमसे पूछता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन बनेगा एक क्वेश्चन, अच्छे तरीके से इसको याद कर लेना, ठीक है। उसके बाद में आपसे देखो गॉस की अपसरण की प्रमेय, इसको आप याद करेंगे, जो मैं बता रहा हूं उस क्वेश्चन को देखना है, ठीक है। उसके बाद में गोले के सिद्धांत को याद कर लेना, ठीक है, जड़त्वीय और अजड़त्वीय निर्देशन फ्रेमों को याद कर लेना, ठीक है। और सह इसको छोड़ो, हाँ इसको छोड़ देना, सह संयोजक जो होता है, सह संयोजक और मिश्रित टेंसर होता है, सहसंयोजक और मिश्रित टेंसर की परिभाषा याद कर लेना, बाकी इसको छोड़ देंगे। और एक क्वेश्चन इस प्रकार से आपसे बनेगा कि एक वेक्टर दिया होगा, ठीक है, और बी का वेक्टर का मान दिया होगा, उसमें आपको अदिश गुणनफल ज्ञात करने के लिए और उनका बीच का कोण ज्ञात करने के लिए ठीक कॉस थीटा पूछते लेता है। इसको थोड़ा सा देख लेना बना के। ये सारी जो आप देख रहे हैं इन क्वेश्चनों के आंसर हमारी वीडियो में नहीं बल्कि हमारे पीडीएफ में आपको सारे मिलेंगे। ठीक, पीडीएफ हमने वीडियो तो अभी तक नहीं बना पाए इनके, लेकिन पीडीएफ ने हमने पूरी बना दी है। आप हम वहां भी आपको एमसीक्यू क्वेश्चन भी साथ में मिल जाएंगे। हमारी पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना, टेलीग्राम पर लिंक दे रखा है, टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए सभी लोग जितने भी वीडियो को देख रहे हैं, और वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। अच्छे तरीके से तैयारी करके अच्छे नंबर लेके आना है आपको, समझ लो 85% प्लस लेके आना है, चाहे कुछ भी हो जाए, 85% प्लस आपको आना है, ठीक है। तो ध्यान से देखेंगे। अब देखो उसके बाद में हमें क्या देखना है, इसको छोड़ दीजिए। देखो डेल्टा की परिभाषा, इसको आप अच्छी तरीके से देख लेना, और इसको देख लेना है बेटा, इसको इसको देख लेना है। द्रव्यमान केंद्र किसे कहते हैं, न्यूटन के नियम इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, उनकी सीमाओं को याद करके जाना है, ठीक है। प्रवस्था गुणांक के बारे में उनके संबंध को सिद्धांत करो, ये सिद्ध करो, ये पूछना है आपसे। प्रवस्था गुणांक जो प्रवस्था होता है उसके स्थिरांकों के संबंध में आपसे पूछेगा, ये सिद्ध करने के लिए बोलता है, इस क्वेश्चन को याद करके जाना। और उसके बाद में हम देखेंगे केपलर के ग्रह संबंधी नियम को याद करके जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। कब जो जो बता रहा हूँ इन क्वेश्चनों को रट के चले जाना, ठीक है। इन क्वेश्चनों को ध्यान रखो। और उसके बाद में देखो यहाँ बोला गया है, यहाँ बोला गया है पलायन वेग और कक्षीय वेग में संबंध पूछ लेता है, आप इसको याद करके जाएंगे, ठीक है। और ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, अवकल समीकरण बहुत ज्यादा पूछता है, गति की अवकल समीकरण का निगमन, गति की अवकल समीकरण का निगमन स्थापित कीजिए, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, हल करो, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट, इसको आप रट के जाएंगे। और देखो जो भी आपके गैस पेपर में मिल रहा है इन क्वेश्चन को याद कर लेना, गैस पेपर में टिक लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है, अपने गैस पेपर में टिक लगा सकते हो, ठीक है। अब कोई कह रहा है कोई द्रव पिंड के लिए वर्णन करना है, ये देख लेना। और आपसे यहां से सिद्ध करने के लिए बोलता है बेटा, सिद्ध करो कि इसको छोड़ो, गतिशील पिंड का संवेग वेग, इसको देखो, सिद्ध करो कि किसी कण के सम, जो कोणीय संवेग होता है उसमें परिवर्तन की दर उस पर लगे आ, बल आघूर्ण के बराबर होती है, ये सिद्ध करने के लिए पूछता है, तो इस क्वेश्चन को आप याद कर लेना। उसके बाद में कार्य ऊर्जा प्रमेय के बारे में इसको सिद्ध कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और ग्रह के गति ऊर्जा के बारे में, स्थैतिक ऊर्जा के बारे में और कुल ऊर्जा की परिभाषा पढ़ लेना, कला वेग और समूह वेग की परिभाषा पढ़ लेना, ठीक है। बस इतने पढ़ लेना है, उसके अलावा कुछ और मत पढ़ना, यही मोस्ट इंपोर्टेंट है। ज्यादा क्वेश्चन नहीं होंगे, लगभग में बारह, दस से बारह क्वेश्चन होंगे, और इन क्वेश्चनों को याद करके पूरे के पूरे सारे क्वेश्चन यहीं से फंसेंगे, जो छह क्वेश्चन आ रहे हैं सारे फंसेंगे, ठीक है। जो अच्छा लगे वो कर देना, आपके ऊपर डिपेंड रहेगा। और सुनो, जो एमसीक्यू क्वेश्चन बन रहा है, एमसीक्यू क्वेश्चन, उनके लिए मैं पीडीएफ दे रहा हूं, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जो टेलीग्राम पर है, टेलीग्राम पर फिजिक्स नोट्स में, उसी नोट्स के अंदर ये क्वेश्चनों के आंसर भी दे रखे हैं और इनकी एमसीक्यू क्वेश्चन की इंपोर्टेंट भी दे रखे हैं। मैं उनके ऊपर वीडियो भी बना दूंगा, वीडियो आपको बहुत जल्दी मिल जाएगी। ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करो। Thank you for watching this video, bye bye.